Hey guys, welcome back to my channel. चलिए आज हम लोग बात करते हैं इस खूबसूरत से पौधे की Propagation और Care के बारे में। ये प्लांट बहुत ही Easy to maintain plant है। अगर आप बिगनर हैं तो इस प्लांट को आप ज़रूर लगाइए। ये देखिए, सबसे पहले बताती हूँ मैं एक मज़े की बात कि इसे Singonium क्यों कहते हैं। मतलब ये मुझे लगता है कि इसमें पीछे लीव्स में दो सींग के जैसे दिखते हैं ना, इसीलिए शायद इसे Singonium कहते होंगे। तो इस प्लांट को आप बॉटल में पानी भर कर लगा दीजिए, उसमें भी बहुत अच्छे से ग्रो करेगा, या फिर आप इसे पॉट में लगाइए, ये बहुत अच्छे से ग्रो करता है। ये देखिए, ये पिंक वाला Singonium है। मेरे पास Singonium की तीन से चार वैरायटी हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं इस प्लांट के मिट्टी के बारे में या फिर पॉटिंग मिक्स के बारे में। इस प्लांट का जो पॉटिंग मिक्स है, आप उसे पोरस ही बनाइए सारे प्लांट की तरह ही। पर अगर मतलब इसमें अगर थोड़ा बहुत पानी जमा भी हो जाता है तो ये प्लांट उतनी जल्दी मरता नहीं है, इसलिए आप थोड़ी सी लीवलेज इस प्लांट के साथ ले सकते हैं। ये देखिए, इसको मैंने दो तीन तरह की मिट्टी में लगा रखा है। ये सारी तरह की मिट्टी में बहुत देखिए कितना बढ़िया ग्रो कर रहा है। इसलिए आप इस प्लांट को लगाने के लिए मिट्टी की चिंता बिल्कुल भी मत कीजिए। बहुत ही हार्डी प्लांट है। अब बात करते हैं इस प्लांट के पॉट के बारे में। इस प्लांट को आप किसी भी तरीके के पॉट में लगाइए, बस बहुत बड़े पॉट में मत लगाइए। देखिए, मैंने सारे ही प्लांट को छः से आठ इंच के पॉट में ही लगा रखा है। सारे मेरे पॉट में अच्छे से ये ग्रो कर रहे हैं। और देखिए, इस बॉटल में भी ये प्लांट, इसकी Cutting मैंने लगाई थी और देखिए इसकी रूट्स कितने अच्छे से डेवलप हो गई हैं और कितना अच्छे से ग्रो कर रही हैं। ये एक ऐसा प्लांट है जिसे आप छोटे से भी पॉट में लगा देंगे तो बहुत अच्छे से ग्रो करेगा। आप देखिए, मेरे किसी भी पॉट का साइज़ बहुत बड़ा नहीं है, ये छोटे पॉट में भी उससे वैसे ही ग्रो कर रहा है जैसे ये थोड़े से बड़े पॉट में ग्रो कर रहा है। बस अगर आप बॉटल में इसको लगा रहे हैं तो इसका पानी आप हफ्ते में एक बार ज़रूर चेंज कर दीजिएगा, क्योंकि फिर मच्छर वगैरह होने की थोड़ी दिक्कत हो जाती है, इसीलिए आप इसका पानी हफ्ते में एक बार ज़रूर चेंज कर दीजिएगा। अगर आपने इसको पॉट में लगा रखा है तब कितना पानी दें? देखिए, जब ऊपर की मिट्टी आप देखिए दो से तीन इंच आपको सूखी दिख रही है, तब आप इसको पानी दीजिए। और पर ये एक ऐसा प्लांट है कि अगर आप इसको थोड़ा सा ज़्यादा पानी दे देंगे तब भी ये प्लांट कभी शिकायत नहीं करेगा। और अगर आप इसको कभी एक आध दो दिन पानी देना भूल जाएंगे तब भी ये प्लांट शिकायत नहीं करता है। पानी कम या ज़्यादा होने की वजह से ये प्लांट मरता नहीं है, पर फिर भी आप ध्यान रखिए, प्लांट ही तो है। अगर आप इसको प्रोपोगेट करना चाहते हैं तो देखिए इस तरीके से ब्रांचेस निकलती हैं, आप इनको यहाँ से कट कर लीजिए। फिर आप इसे चाहें तो बॉटल में लगा दीजिए पानी भर के, या फिर आप इसे डायरेक्ट मिट्टी में लगा दीजिए, ये बहुत आसानी से ग्रो हो जाएगा।
अब बात करते हैं इस प्लांट की सनलाइट की नीड के बारे में। तो इसे आप मॉर्निंग की दो से तीन घंटे की सनलाइट मिले ऐसी जगह पर रखिए, वरना प्लांट अगर आप इंडोर रखते हैं तो इस तरीके से लगी हो जाएगा और क्रीपर की तरह से चलने लगेगा। देखिए ये क्रीपर की तरह से हो गया है प्लांट, इसलिए मैंने इसमें मॉस्टिक लगाई है और इसको थोड़ा सा राउंड राउंड करके चढ़ा दिया है। पर आप इसको ज़्यादा सनलाइट में भी मत रखिएगा कि आप पूरे दिन की सनलाइट में रख दें तो इसकी टिप बर्न होने लगेगी, या फिर आपने कभी देखा होगा कि बीच में गोल गोल सा छेद जैसा हो जाता है और किनारे की पत्ती जली हुई होती है, तो वो बहुत ज़्यादा सनलाइट की वजह से ये बर्न हुई रहती है इस तरीके से। अब बात करते हैं इस प्लांट की खाद की नीड के बारे में। तो इस प्लांट को अगर आपने पॉट में लगा रखा है तो आप इसे साल में दो बार, जैसे आप सारे प्लांट्स को खाद देते हैं फरवरी में और सितंबर में, वैसे ही आप दे दीजिए इसको खाद। ये देखिए ये भी सिंगोनियम जैसा ही दिखता है पौधा, लेकिन ये कैलेडियम है, ये सिंगोनियम नहीं है। और अगर आपने इसे बॉटल में लगा रखा है तो आप इसे दो चार महीने में चार से छः दाने आप यूरिया के इसके पॉट में डाल दीजिए और इसे ज़्यादा खाद की नीड नहीं होती है। बहुत ज़्यादा यूरिया आप बॉटल में मत डालिएगा, वरना आपका प्लांट जल भी सकता है। उम्मीद करती हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी। Thank you for watching, see you in next video, bye bye.